हेलो बच्चों, आज हमारा टॉपिक है force और साथ में इसमें डिस्कस करेंगे फंडामेंटल फोर्सेस के बारे में और type of force क्या होते हैं। तो force क्या है? force एक ऐसी एक्सटर्नल एक्टिविटी होती है जो किसी बॉडी की पोजीशन को और उसकी शेप एंड साइज को चेंज कर सकती है। तो अगर हम किसी बॉडी पर ऐसी एक्सटर्नल एक्टिविटी करें कि उसकी क्या हो जाए, साइज शेप इसमें चेंज हो जाए और या उसमें पोजीशन चेंज हो जाए उसकी, यानी वो उसमें मोशन डेवलप हो जाए, तो हम कहेंगे कि इस बॉडी पर force अप्लाई हो गया है। तो force को एफ से डिनोट करते हैं और किसी बॉडी पर हम force की वैल्यू को इंक्रीज़ करेंगे तो अगर हम उसके पोजीशन की चेंज के रेस्पेक्ट में देखेंगे तो उसमें एक्सेलरेशन डेवलप होगा और जैसे जैसे हम force को बढ़ाएंगे तो उसमें एक्सेलरेशन इंक्रीज होगा। ठीक है, तो हम लिख सकते हैं force is directly proportional acceleration. ठीक है, यानी यदि हम किसी बॉडी पर कोई नेट force अप्लाई करें तो वो एक्सेलरेट हो जाएगी, जिसमें force डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा एक्सेलरेशन के। ठीक है, यहाँ से हम प्रोपोर्शनल साइन लगा रहे हैं, यानी जैसे जैसे force बढ़ेगा वैसे वैसे वो उसका एक्सेलरेशन ज़्यादा होगा। तो इसमें जो बैलेंस करेगी इक्वेशन को बॉडी की प्रॉपर्टी करेगी, जिसे हम मास बोलेंगे, F is equal to M into A. तो एम क्या है? बॉडी का मास। तो force किसके बराबर होगा? Product of mass and acceleration. यदि बॉडी का मास ज़्यादा है तो उसमें एक्सेलरेशन कम होगा और यदि बॉडी में मास कम है तो उसी फिक्स force पर उसमें एक्सेलरेशन ज़्यादा हो जाएगा। इसकी यूनिट की बात करें तो मास की यूनिट होती है किलोग्राम और एक्सेलरेशन की मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ऐसा यूनिट इसकी न्यूटन होती है, इसे हम एन से डिनोट करते हैं। ठीक है, तो ये हो गया force. इसमें अगर type of forces की बात करें तो contact and non contact force पहला टाइप होता है force का। कॉन्टैक्ट force मीन्स अगर दो बॉडी के बीच में force है और वो आपस में एक दूसरे को कॉन्टैक्ट कर रही हैं तो ऐसे force को क्या बोलेंगे? कॉन्टैक्ट force. जैसे कोई बॉडी सड़क पर चल रही है, कोई व्हीकल सड़क पर चल रहा है, तो उन उनके बीच में एक फ्रिक्शन force, यानी पहिए के और सड़क के बीच में एक फ्रिक्शन force प्रोड्यूस होता है। तो ये जो फ्रिक्शन force है ये कॉन्टैक्ट force हो, होगा। ठीक है, या हम किसी बॉडी पर force अप्लाई करें उसको पुश या पुल करें तो इस कंडीशन में जो force है वो कॉन्टैक्ट force होगा, यानी इस force के अंडर वो बॉडी मोशन कर सकती है, ठीक है। <clears throat> यदि ये force नेट अप्लाई हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर हमने इसको टच किया है तो ये कॉन्टैक्ट force हो गया, और इस पर एक कॉन्टैक्ट और force काम करेगा बॉडी के और इस पाथ के बीच में फ्रिक्शन force, जो इसके अपोजिट होगा। जब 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 तक ये force और ये फ्रिक्शन force, स्मॉल एफ से डिनोट कर रहा हूँ इसको, जब तक ये दोनों force एक दूसरे के इक्वल होंगे तो बॉडी में मोशन नहीं होगा, क्योंकि दोनों इक्वल हैं और अपोजिट हैं, तो नेट force हो गया जीरो। मोशन कब होगा, यानी जो हमने कंडीशन लिखी है कि force के बढ़ने से एक्सेलरेशन बढ़ेगा, लेकिन वो force नेट force होना चाहिए। यानी अब तो क्या है, फ्रिक्शन और अप्लाई force सेम है और एक दूसरे का अपोजिट है, तो नेट force हो गया जीरो। जब तक एफ नेट जीरो रहेगा तब तक बॉडी में क्या रहेगा, कोई भी एक्सेलरेशन नहीं होगा, ठीक है। बॉडी बैलेंस कंडीशन में रहेगी जैसी पहले से थी। लेकिन जैसे ही हम force की वैल्यू ऐसा बढ़ाएँगे कि वो फ्रिक्शन बढ़ना बंद हो जाएगा एक लिमिट के बाद, तो उसमें हम बोलेंगे अब इस, तो बॉडी क्या होगी, उसमें मोशन हो जाएगा बॉडी में ना, तो बॉडी force की डायरेक्शन में मूव करने लगेगी, तो हम कहेंगे भाई इस समय इस पर नेट force लग गया है। तो इस कंडीशन में बॉडी के बीच में क्या होगा, बॉडी के अंदर मोशन होगा और बॉडी पर एक नेट force अप्लाई होगा। इसी नेट force के प्रभाव से वो बॉडी मोशन में होगी, ठीक है। दूसरा होता है non contact force. Non contact force में दो बॉडी आपस में कांटेक्ट नहीं करती हैं, ठीक है। जैसे दो चार्जेस के बीच में force लग रहा है, या मैग्नेट अर्थ आयरन पार्टिकल्स को अपने तरफ अट्रैक्ट करती है, या दो बॉडीज़ के बीच में ग्रेविटेशन force, अर्थ और किसी बॉडी के बीच में ग्रेविटेशन force, जैसे मून और अर्थ के बीच में force, ये दो बॉडी आपस में एक दूसरे को जो इसमें कांटेक्ट में नहीं है लेकिन force इनके बीच में है, तो ऐसे force को बोलते हैं नॉन कॉन्टैक्ट force. तो एक तो कॉन्टैक्ट और नॉन कॉन्टैक्ट force हो गया, एक टाइप होगी इनकी। दूसरा इसमें पढ़ते हैं बैलेंस और unbalance force, balance and unbalance force. अगर किसी बॉडी पर दो या दो से ज़्यादा force अप्लाई हैं और सभी फोर्सों का नेट सम जीरो है तो बॉडी बैलेंस कंडीशन में रहेगी, उसमें कोई मूवमेंट नहीं होगा, तो ऐसे force को कहेंगे बैलेंस force. और यदि किसी बॉडी पर दो या ज़्यादा force लगे हुए हैं और नेट force जीरो नहीं है, बॉडी की पोजीशन चेंज हो रही है, तो वो force होगा अनबैलेंस force, ठीक है।
तो ये था फोर्स और साथ में type of force. इसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अभी fundamental forces के बारे में। तो fundamental forces वो फोर्स होते हैं जो नेचर में कुदरती ही हैं, ठीक है। तो उनको कोई डिफाइन नहीं कर सकता, उनको खोजा जा सकता है। जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, ये कुल चार प्रकार के हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, ग्रेविटेशन फोर्स, तीसरा है न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है। और न्यूक्लियर फोर्स में भी एक स्ट्रॉन्ग और एक वीक न्यूक्लियर फोर्स, तो कुल तीन प्रकार के हैं ये। तो स्ट्रॉन्ग और वीक, अगर हम इनको दोनों को क्लासीफाई करें तो कुल चार हो जाते हैं। तो इसमें इलेक्ट्रोमैग-, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स जो एक्सपीरियंस होता है, ये एक्सपीरियंस पार्टिकल चार्ज है इसका, और फोर्स कैरियर होता है गामा फोटॉन्स की वजह से, और इसकी रेंज है इनफाइनाइट रेंज का फोर्स है, ठीक है। दूसरे नंबर पर आता है ग्रेविटेशन फोर्स, मास पार्टिकल इसको एक्सपीरियंस करते हैं। ग्रेविशन फोर्स, ग्रेविशन पार्टिकल होते हैं वो फोर्स कैरियर हैं, और इसकी भी रेंज क्या है, इनफाइनाइट। ये सबसे ज़्यादा वीक फोर्स है, मच वीकर है ये। और जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है वो ग्रेविटेशन, जो फोर्स ऑफ ग्रेविटी है उससे थोड़ा सा स्ट्रांग होता है, ठीक है, strong than gravity. Third number nuclear force. Nuclear force nucleus के अंदर पाया जाता है, तो ये दो प्रकार का होता है, पहला स्ट्रॉन्ग और दूसरा वीक न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स क्वार्क और पाई मेसॉन पार्टिकल्स एक्सपीरियंस करते हैं, और फोर्स कैरियर पाई मेसॉन पार्टिकल, ठीक है, ग्लूऑन भी बोलते हैं। ये शॉर्ट रेंज के होते हैं, ten to power minus fifteen metre इसकी रेंज है, ठीक है। दूसरा weak nuclear force, weak nuclear force में भी जो एक्सपीरियंस पार्टिकल है वो सेम है बिल्कुल, क्वार्क एंड पाई मेसॉन या ग्लूऑन्स। और ये जो, अ, charge carrier, force carrier particle होता है, W and Z particle, boson particle बोल-, बोलते हैं इनको, और इनकी भी रेंज है शॉर्ट रेंज फोर्स है ये, ten to power minus eighteen metre, ठीक है। तो इन फोर्सों को डीपली हम पढ़ेंगे न्यूक्लियर फिजिक्स में, ठीक है। यहाँ पर बस थोड़ा सा इनका बेसिक डिस्कस किया गया है इस वीडियो में। तो ये वीडियो हमने फोर्स से रिलेटेड प्रिपेयर की है, इसमें फोर्स और साथ में fundamental forces को डिस्कस किया गया है। Thank you.